प्लीज सब्सक्राइब और नोटिफाइड वेनेवर वी अप्लोड अन्यू वीडियो और विंदों को काफी दिक्कते आएगी प्रदीप यह कहना मुश्किल है लेकिन मैं समझता हूं कि ओवराल मैनेजमेंट की जो कॉमेंटरी प्रिवेस कौर्टर में थी और प्लस यह जो अब्सरेशन मिले हैं मुझे नहीं लग रहा है कि इससे प्लांट क्लोजर या इंपक्ट होगा हाँ थोड़ा बहुत सेंटिमेंटल इंपक्ट ज़रूर हो सकता है बट इसकारण की मच्छर मिले हैं और इसकारण प्लांट शटडाउन होगा प्रोड़क्शन लॉस होगा ऐसा तो संभावना कम लग रही है तो मुझे लग रहा है कि शायद आज थोड़ पर यूएस के मार्केट के सेल्स में इन्होंने अच्छी ग्रोथ दिखाई है अगर आप लूपिन या कोई असन फार्मा की बात करें तो यहां पर तो यूएस मार्केट में इनके मार्जन और टॉप लैन एक्चुली गिरे हैं तो उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि गिरा बताया था कि मच्छर मक्री वाली बात तो ठीक है लेकिन डेटा इंटिक्रिटी को लेकर कोई दिक्कत को नजर नहीं आए थी तो पिछले हटे सोमवार को इन्होंने खुद एक्चेंजिस को बताया था लेकिन अब यह ख़बर वापस से आ रही है तो लेट सी आज यह स्ट यह बतना पॉसिटिव नेकरता है पिछले कई हफतों में अलव हैं इस टॉक गिरता है वह निगेटिव है लेकिन अविनाज जो कह रहा है मैं बिल्कुल सरमत हूँ कि अभी extreme oversold में है मुझे नहीं लगता यह stock 620-630 के उपर जाएगा कितनी भी positive news हो और अगर आपको किसी को as a trader buy करना है तो 630 के उपर जब weekly close होगा फिर यह 660-670 में भी 700 तक की move की तैयारी होगी तब तक मुझे नहीं लगता यह positional long के लिए ready है on the downside 560-570 यह break होते हुए भी नहीं लगता है unless नहीं बहुत ज्यादा negative 570 नीचे में 670 उपर 630 630 और at max आप कह रहे थे 670 अगर 630 ब्रेक हुआ तो 670-680 ध्यान रखिए sir यह trading range है इस share के लिए और मेरा और वागले साब ने यह share खरीद कर रखा हुआ है